इलेक्ट्रॉनिक्स का डिस्कस करने वाले हैं और इस टॉपिक का नाम है PN Junction, राइट। तो इसमें हम ये सीखेंगे, जैसे नाम है, नाम से साफ दिखता है, हम पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर को हम जब कंबाइन कर देंगे, जंक्शन का मतलब होता है जब दो चीज़ें इकट्ठी होती हैं किसी पॉइंट के ऊपर तो उसको हम जंक्शन बोलते हैं। अब हम चर्चा करना शुरू करते हैं। PN Junction जो है एक बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है सभी सेमीकंडक्टर डिवाइसेस का। जितने भी सेमीकंडक्टर डिवाइसेस बनते हैं जिनमें सेमीकंडक्टर्स इस्तेमाल होते हैं उनमें सभी में PN Junction होता है, मतलब पी और N type of extrinsic semiconductor को जोड़ा होता है। और ये जो सेमीकंडक्टर डिवाइसेस हैं वो, वो डायोड हो सकता है, ट्रांजिस्टर हो सकता है, क्योंकि हम ये दो ही बात, दोनों की बात करेंगे क्योंकि टेक्स्ट में हम इसी की ही चर्चा करेंगे। इसलिए हमें जो PN Junction जो है उसका, उसका बिहेवियर क्या है, उसका वर्किंग क्या है, ये सब इसके बारे में हमें पता होना चाहिए। We will now try to understand the junction के जंक्शन ये बनता कैसे है। अब हमारा जो टेक्स्ट होगा इस बात के ऊपर सेंटर्ड होगा कि ये PN Junction बनता कैसे है और ये एक्स्ट्रा जब हम फील्ड लगाते हैं, एक्सटर्नल अप्लाइड फील्ड हम लगाते हैं, तो ये PN Junction बिहेव किस तरीके से करता है। तो हम दो पॉइंट के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे कि एक तो PN Junction बनता कैसे है और दूसरा जब एक्स्ट्रा फील्ड हम अप्लाई करते हैं तो ये बिहेव कैसे करता है। इस एक्स्ट्रा फील्ड को अप्लाई करने का जो प्रोसेस होता है इसको हम बायसिंग बोलते हैं, जिसके बारे में अभी हम आपसे बात करेंगे। सो, अब PN Junction की फॉर्मेशन के लिए हम अगला स्टेप लेंगे डिस्कशन का। देखिए, हम ऐसा करते हैं कि हम एक पी टाइप सिलिकॉन, सिलिकॉन का एक बफर लेते हैं। बफर मतलब एक जैसे डबल रोटी की तरह आप समझ लीजिए, डबल रोटी को आपने देखा है ना, या बिस्किट्स वगैरह देखे हैं आपने, तो ऐसे हम एक सैंपल जैसा ले लेते हैं। हम क्या करेंगे, उसके ऊपर हम एक स्मॉल अमाउंट में आ, कुछ क्वांटिटी हम पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी डाल देंगे। पेंटावैलेंट इम्प्योरिटी एक डोनर इम्प्योरिटी होती है जिसमें पांच बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ओके, इसकी वजह से क्या होगा कि पी टाइप बफर जो है वो कन्वर्ट हो जाएगा N type, N N converted into N silicon में चेंज हो जाएगा। तो इसमें क्या होगा, दो साइड्स बन जाएंगी, दो रीजन्स बन जाएंगे, एक पी रीजन बन जाएगा और एक एन रीजन बन जाएगा। या हम सिंपली आपको यदि समझना है तो हम आपको ऐसे समझा देते हैं कि आपने क्या किया, एक पी टाइप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर लिया और इसके साथ आपने एन टाइप से जो है वो सेमीकंडक्टर कंबाइन करके ऐसे रख दिया। तो यहाँ जो जंक्शन बनेगा, एक पी हो गया और एक एन हो गया, ये वाला पार्ट पी हो गया और ये वाला पार्ट एन हो गया। So this is how we can say that P और एन जंक्शन बन जाएगा। इसी की बात हम कर रहे हैं। ये वाला जो पार्ट होगा पी रीजन हो जाएगा और ये वाला पार्ट एन रीजन हो जाएगा। ओके, अब हम इसका जो मैकेनिज्म है, इसके अंदर घटेगा क्या, उसके बारे में बात करते हैं।
तो हमें जब PN Junction को डिस्कस करना है तो हमें ये समझना होगा कि जो पी पी रीजन होता है इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ होल्स जो होते हैं, number of holes are very much greater than number of electrons. और एन रीजन में क्या होता है, number of electrons are very much greater than number of holes. तो यहाँ इलेक्ट्रॉन जो हैं वो होल से बड़े ज़्यादा होते हैं और पी रीजन में होल जो हैं वो इलेक्ट्रॉन से बड़े ज़्यादा होते हैं। हमें PN Junction के मैकेनिज्म को समझने के लिए दो चीज़ों को साफ-साफ समझने की ज़रूरत है, एक डिफ्यूज़न को और एक ड्रिफ्ट को। तो डिफ्यूज़न और ड्रिफ्ट में आपने एक पहले डिफरेंस, एक डिक्शनरी डिफरेंस समझ लेना है। डिफ्यूज़न का मतलब होता है कि चीज़ें फैलती चली जाएंगी और डिफ्यूज़न का मतलब होता है कि धारा में बहती चली जाएंगी। इन इन दोनों चीज़ों को ध्यान से समझना है। तो सबसे पहले जब PN Junction बनेगा तो सबसे पहले डिफ्यूज़न जो है ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले आएगा और डिफ्यूज़न के प्रोसेस के बाद ड्रिफ्टिंग का कॉन्सेप्ट आएगा। हम आगे अब चर्चा जारी रखते हैं। देखिए, अब we know that कि जो पी जो एन टाइप सेमीकंडक्टर है, एन टाइप सेमीकंडक्टर में उसकी प्रॉपर्टी क्या है, डायग्राम में हम देखें कि इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं और होल्स कम होते हैं। Number of electrons are very much greater than number of holes. मतलब क्या हुआ, जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इसमें वो मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं और जो नंबर ऑफ होल्स होते हैं ये माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं, ये स्मॉल अमाउंट में होते हैं। और इसमें उल्टा होता है, इसमें होल जो होते हैं वो मेजॉरिटी कैरियर्स होते हैं और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो माइनॉरिटी कैरियर्स होते हैं। तो होगा क्या, एन टाइप सेमीकंडक्टर में क्या है कि इस साइड इलेक्ट्रॉन बहुत ज़्यादा है और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन का मतलब हुआ कॉन्सेंट्रेशन कॉन्सेंट्रेशन जो है इलेक्ट्रॉन पर यूनिट वॉल्यूम। आप यदि एक यूनिट एक यूनिट वॉल्यूम की बात करें तो उसमें इलेक्ट्रॉन बड़े ज़्यादा होंगे, is more as compare to the number of holes. तो होल की कॉन्सेंट्रेशन कम होगी और इलेक्ट्रॉन की कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा होगी। सिमिलरली पी टाइप सेमीकंडक्टर में क्या होगा, पी टाइप के सेमीकंडक्टर में होल बड़े ज़्यादा होंगे और इलेक्ट्रॉन्स बड़े कम होंगे, तो उल्टा हो जाएगा इसमें। तो होगा क्या, अब अब दोनों साइड में यहाँ इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, यहाँ इलेक्ट्रॉन कम है, यहाँ होल ज़्यादा है, यहाँ होल कम है। तो एक कोशिश ये होगी कि जो ज़्यादा इलेक्ट्रॉन वाला जो रीजन है, एक कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन्स के लिए मैं ऐसे कहूँ कि यूं करके मैं बना सकता हूँ, एक स्लोप टाइप हो जाएगा और होल्स के लिए कुछ इस तरीके का स्लोप हो जाएगा। So during the formation of PN junction, जब पी को हम एन से मिलाएंगे तो क्या घटने वाला है? Due to concentration gradient across P and N side, जो होल होंगे, जो पी साइड में ज़्यादा होल है वो पी से एन साइड की ओर भागेंगे क्योंकि वहां होल कम है, और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो एन साइड में ज़्यादा है, वो एन से पी साइड की ओर भागेंगे।
This motion of charge carriers gives rise to diffusion current across the junction. इससे क्या होगा, डिफ्यूजन करंट हो जाएगा। मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ कि यहाँ जैसे इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, ये सारे इलेक्ट्रॉन जो है वो एन से पी की ओर भागेंगे और यहाँ पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है। So all these holes will rush toward N side, ये एन साइड की ओर भागेंगे। ये इलेक्ट्रॉन बड़े कम है, माइनॉरिटी कैरियर्स है, और जो इस रीजन में होल बड़े कम है, माइनॉरिटी कैरियर्स है। ये सारे जो इलेक्ट्रॉन है वो डिफ्यूजन प्रोसेस के अंडर एन से पी की ओर भागेंगे और जो पी साइड में एक्सेस ऑफ होल्स हैं वो पी से एन की ओर भागेंगे। अब देखना अपने कि होगा क्या। जो पी साइड, जब जो पी साइड सेमीकंडक्टर होता है ना, उसमें एक्सेप्टर इंप्योरिटी होती है, तो इसमें जो कोर होता है पी साइड में कैसा कोर होगा, यहाँ आप जरा गौर से देखें, हम्म, इसको आप गौर से देखें, ये जो सेंट्रल एटम है, ये, ये पी साइड की हम बात कर रहे हैं, इसमें जो इसके किनारे क्या होगा, जो एक्सेप्टर कोर होगा उसके किनारे एक होल है, ये होल है। अब क्या होगा कि जैसे ही ये होल पी साइड से एन साइड की ओर जाएगा तो क्या रह जाएगा, छोड़ के क्या जाएगा, एक, एक नेगेटिव एटम का कोर छोड़ के आ जाएगा, एक नेगेटिवली चार्ज्ड कोर छोड़ के जाएगा। और जैसे एन साइड से इलेक्ट्रॉन, आप यहाँ भी गौर से देखें, यही समझने वाली बात है इसमें, और आपको एक झटके में समझ आ जाएगा। जैसे इलेक्ट्रॉन जो है, जो डोनर, डोनर का जो कोर है उसको छोड़ के ये जो इलेक्ट्रॉन, इसका पेरेंट एटम जो यही है, जो डोनर कोर है, अब इसको छोड़ के जब इलेक्ट्रॉन जो है वो एन से पी साइड में जाएगा तो यहाँ छोड़ के क्या जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज रीजन छोड़ के जाएगा, ये कोर जो है वो पॉजिटिव रह जाएगा। और जब होल पी साइड से एन साइड की ओर जाएगा तो इसका नेगेटिव जो है वो, आ, जो कोर है वो नेगेटिव छोड़ के यहाँ चला जाएगा। तो होगा क्या कि जैसे ज्यादा से ज्यादा होल जो है वो यहाँ से चल जाते जाएँगे परे, तो क्या हो जाएगा, जो एक्सेप्टर कोर जो है, जो नेगेटिवली चार्ज है, वो बच जाएँगे। ये देखिए बहुत ज्यादा होल जो है वो यहाँ से ट्रांसफर हो गए और ये सारे जो है वो आयोनाइज्ड कोर जो है वो यहाँ बच जाएँगे। ये होल के जाने से हुए, पैदा हुए हैं, यहाँ देखिए। और जब इलेक्ट्रॉन जो है वो, अ, एन रीजन को छोड़ के जाएगा तो उसका जो कोर है वो पॉजिटिव कोर छोड़ के जाएगा। ये देखिए अब जितने इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएँगे, वो आप अपना पॉजिटिव जो कोर है उसको छोड़ के चले जाएँगे। अब इसको हम पैराग्राफ को पढ़ें, हम समझ जाएँगे यहाँ से। When the electron diffuse from N to P side, पहले इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं, तो क्या होगा? It leave behind the positive core, ionized donor, ionized donor है ये देखिए आप यहाँ, ये है डोनर कोर, तो ये आयन, आयन की फॉर्म ले लेगा क्योंकि ये चार्ज हो जाएगा, तो पॉजिटिव है ये from the N side. And this ionized donor कैसा है ये? पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि एटम जो होते हैं ना क्रिस्टल है, ये सॉलिड है, तो इसलिए एटम मूव नहीं करता, ये इमोबाइल है, it is not movable, तो ये वहीं का वहीं रह जाएगा, as it is bonded to the surrounding atom, तो वहाँ फिक्स रह जाएगा। As the electron continues to diffuse from N to P side, जैसे इलेक्ट्रॉन ज्यादा से ज्यादा एन से पी रीजन की ओर ट्रांसफर होते जाएँगे तो इसमें बहुत ज्यादा जो डोनर कोर है वो क्रिएट हो जाएँगे। जैसे ही इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होगा अपना डोनर कोर छोड़ के जाएगा और a layer of positive charge, a positive space charge region बन जाएगा एन साइड में। A positive space charge region will be developed on the N side, right. Similarly ऐसा ही यहाँ होगा। अब दूसरी साइड यदि हम चले तो इसको देखो, when whole diffuse, जब होल डिफ्यूज होंगे कहाँ से, क्योंकि पी साइड में ज्यादा होते हैं, एन साइड में ज्यादा होते हैं, तो होल जाएँगे पी साइड से एन साइड की ओर। तो इसकी वजह से क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट है। आप कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट के कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करें, जब कोई भी क्वांटिटी डिस्टेंस के साथ बदलती है तो उसको ग्रेडियंट बोलते हैं। तो कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट का मतलब क्या हुआ कि एक साइड जो है आ, चार्ज की, जैसे पॉजिटिव चार्ज की संख्या ज़्यादा है, दूसरी साइड कम है, तो जैसे आप एक साइड से दूसरी साइड जाएँगे तो संख्या घटती चली जाएगी, इसको हम बोलेंगे concentration gradient. It leaves behind the ionized acceptor core रह जाएगा, जो आयोनाइज्ड एक्सेप्टर कोर होगा और वो नेगेटिवली चार्ज। आप इस डायग्राम में यहाँ देखें। अब जैसे ये तो एक होल की बात की है ना, जैसे लार्ज नंबर ऑफ होल्स यहाँ से अनगिनत होल जब परे चले जाएँगे तो इतने ही नेगेटिवली चार्ज एक्सेप्टर कोर रह जाएँगे। इसको आप इस रीजन में देख सकते हैं। ये सब रीजन में वो दिखाया हुआ, यहाँ से सब होल छोड़ के एन रीजन में चले गए हैं, which is immobile. और ये एटम है और एटम सॉलिड में मूव नहीं करता, इसलिए वहीं के वहीं रह जाएँगे। As the hole continues to diffuse, जैसे लगातार होल जो है वो एन रीजन में डिफ्यूज हो जाएँगे तो एक लेयर बन जाएगी नेगेटिव चार्ज की, और इस लेयर को हम बोलते हैं negative space charge region. This layer is of negative space charge region on the p side of the junction that will develop on the p side of the junction. So this space charge region on either side of the junction, ये दोनों साइड जो है एन और पी साइड में जो स्पेस चार्ज रीजन बना है, इस रीजन को हम बोलते हैं डिप्लीशन रीजन। डिप्लीट करने का मतलब होता है जो घट जाता है, राइट। क्योंकि ये जो रीजन है यहाँ से इलेक्ट्रॉन चले गए हैं और इस रीजन से होल्स चले गए हैं, इसलिए जो घटा हुआ रीजन है, डिप्लीटेड रीजन है, इसलिए हम इसको डिप्लीशन रीजन बोलते हैं, because this region has lost something, कि ओरिजिनली इसके पास कुछ था वो ट्रांसफर हो गया, इसकी वजह से यहाँ कुछ घट गया, इसलिए हम इसको बोलते हैं डिप्लीशन रीजन, राइट। तरीके से होता है। अब हम आगे चर्चा जारी रखते हैं कि as electron and holes taking part the initial movement across the junction, तो क्या होता है कि जैसे इलेक्ट्रॉन जो है और होल्स जो हैं, इलेक्ट्रॉन जो है वो एन रीजन से और होल जो है वो पी टाइप सेमीकंडक्टर से जैसे वो छोड़ के जाते हैं, आप यहाँ फिर बार बार देखते रहिए कि जो होल्स जब छोड़ के जाता है तो वो आयोनाइज्ड नेगेटिव कोर छोड़ता है, और इलेक्ट्रॉन जब छोड़ के जाता है तो वो पॉजिटिव आयोनाइज्ड डोनर कोर छोड़ता है। तो इससे क्या होता है कि जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स और होल जाएँगे तो वो डिप्लीशन करता है। डिप्लीशन का डिप्लीशन का मतलब मैंने आपको बताया कि घटा देता है। तो एक रीजन, I mean इसको सेंटेंस को दोबारा फिर से पढ़ें, electron and holes taking part in the initial movement across the junction depleted the region of its free charge. वो फ्री चार्ज के जो रीजन को डिप्लीट कर देता है, घटा देता है। और इस ये आप फिगर नंबर 14.10 में देख सकते हैं। ये रही फिगर नंबर 14.10, ये है figure number 14.10। So this region is called the depleted region. तो यहाँ से चीज़ें गई होती हैं, यही समझना है आपने। और ये जो डिप्लीश डिप्लीटेड रीजन है, जो इसकी थिकनेस होती है वो एक वन टेंथ ऑफ माइक्रोमीटर होती है। The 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 width of this region is one tenth of micrometer, one tenth of micrometer, right. अच्छा, ये जो चार्ज खिसकने की वजह से क्या समस्या होती है, अब आपको डिप्लेशन रीजन की पूरी जानकारी होगी, डिफ्यूजन प्रोसेस के बारे में भी आप पूरा समझ गए। तो हमने शुरू में जब चर्चा करना शुरू की थी कि PN Junction का कॉन्सेप्ट यदि आप समझना चाहते हो तो आपको दो प्रोसेसेस को, को गहराई से समझना होगा, एक डिफ्यूजन करंट और एक ड्रिफ्ट करंट। अब हम ड्रिफ्ट करंट की ओर धीरे धीरे मूव करेंगे। तो देखिए, due to the positive space charge region on N side, यहाँ देखिए वाला, ये एन साइड में जो पॉजिटिव स्पेस चार्ज रीजन बना है और जो नेगेटिव स्पेस चार्ज रीजन किस साइड बना है, पी साइड में। Due to positive space charge region on N side of the junction and the negative space charge region on P side of the junction, इसे क्या होगा, electric field is directed from the positive charge toward the negative charge. आप इस बात को भली भांति जानते हैं, आपने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में कैपेसिटर का डायग्राम यदि ध्यान से पढ़ा हो तो आप इस बात को समझ जाएँगे कि यदि हमारे पास जो कैपेसिटर प्लेट्स होती हैं उसका जो ये टर्मिनल जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल होगा और ये जो टर्मिनल जो है वो नेगेटिव टर्मिनल होगा। तो जो direction of the electric field या इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस जो होती हैं, they generate from the negative positive charge and terminate at the negative charge. ये देखिए, तो डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होना चाहिए, वो पॉजिटिव टू नेगेटिव होगा। तो जो ये अंदर वाला जो कोर वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट जो है, ये पॉजिटिव नेगेटिव को कैंसिल कर देगा। Okay, this will cancel out the effect of positive and negative, and you are left with the right end will be positive and left end will be negative. So direction of electric field जो होगी वो होगी पॉजिटिव टू नेगेटिव। ओके, अब इस, इस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से क्या होगा, because of this electric field, due to this field, electron on the P side of the junction will move toward the N side. अब आप गौर से देखें, जो इलेक्ट्रॉन जो कि नेगेटिवली चार्ज्ड है वो पॉजिटिव प्लेट की ओर भागेंगे, सिंपल सी बात है। अब इसमें because इसमें इलेक्ट्रॉन वैसे भी माइनॉरिटी कैरियर्स हैं, पर इसमें जितने भी अब माइनॉरिटी कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस पॉजिटिव प्लेट की वजह से ये पॉजिटिव प्लेट की ओर भागेंगे, और जो इसके बीच में पॉजिटिव है माइनॉरिटी कैरियर्स हैं वो सारे ही नेगेटिव प्लेट की ओर भागेंगे। अब आपको ये सिंपली समझ आ गया। और ये प्रोसेस कब शुरू हुआ, जब ये डिप्लीशन रीजन में एक, एक बैटरी जैसी बन गई, एक फिक्टिटियस बैटरी बन गई, जिसका जो राइट एंड है वो पॉजिटिव है, जो एन रीजन वाला एंड पॉजिटिव है और पी रीजन वाला एंड जो है वो नेगेटिव है। तो नेगेटिव की ओर पॉजिटिव भागेगा और पॉजिटिव की ओर नेगेटिव भागेगा। इसलिए जो पी साइड में माइनॉरिटी कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स हैं वो जाएँगे एन साइड के पॉजिटिव टर्मिनल की ओर, और जो एन साइड में पॉजिटिव माइनॉरिटी कैरियर्स होंगे वो जाएँगे पी साइड के नेगेटिव की ओर मूव करेंगे। और इस करंट को आपने ड्रिफ्ट को समझना है। ड्रिफ्ट का मतलब होता है कि धारा में बहते चले जाना। तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप होगा उसके बाद जो माइनॉरिटी करंट कैरियर्स है वो धीरे धीरे करके उस धारा में बहना शुरू हो जाएँगे। Holes on the N side of the junction will move to the P side. N side के जंक्शन में जो होल है वो पी की ओर मूव करेंगे। अब the motion of the charge carriers due to electric field, ये जो मोशन हुआ चार्ज कैरियर्स का इस इलेक्ट्रिक फील्ड के जनरेट होने से, ये पहले इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं था, ये इलेक्ट्रिक फील्ड कब जनरेट हुआ, जब पी जो है वो एन से जुड़ा, फिर इसमें से जितने भी एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि जो एन टाइप सेमीकंडक्टर होता है उसमें इलेक्ट्रॉन बड़े ज़्यादा होते हैं, वो सारे इलेक्ट्रॉन इधर की ओर भागे, और जो पी साइड में क्या होता है एक्सेस ऑफ होल्स होते हैं, वो सारे इधर की ओर भागे। भागते भागते क्या हुआ कि वो अपने कोर को छोड़ गए। अब जब होल भागता है तो उसका कोर नेगेटिव हो जाता है, जब इलेक्ट्रॉन भागता है तो उसका कोर पॉजिटिव हो जाता है। इस कोर से एक डिप्लीशन रीजन बना, इस डिप्लीशन रीजन के बनने के बाद एक बैटरी जनरेट हो गई इसके अंदर ही अंदर, और उसका जो एन साइड वाला जो टर्मिनल है वो पॉजिटिव हो गया और जो पी साइड वाला जो टर्मिनल है वो नेगेटिव हो गया। उसके बाद क्या हुआ, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है इसने एक एनर्जी ट्रांसफर करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से जो माइनॉरिटी कैरियर्स थे एन साइड में जो होल्स थे और जो पी साइड में जो थोड़े थोड़े से इलेक्ट्रॉन थे वो पी साइड वाले इलेक्ट्रॉन पॉजिटिव टर्मिनल की ओर भागना शुरू कर दिए और जो एन साइड वाले होल्स हैं वो नेगेटिव टर्मिनल जो पी साइड की ओर है उसकी ओर भागना शुरू कर दिए। इतना सा समझना है। सो, शुरू में क्या था? शुरू में आपने समझा कि जो डिफ्यूजन करंट जो है वो बहुत ज़्यादा था, वो बहुत ज़्यादा था, पर ड्रिफ्ट करंट जो था वो बहुत स्मॉल था क्योंकि बैटरी बनी ही नहीं थी, डिप्लीशन रीजन बना ही नहीं था। पर जैसे जैसे जो डिफ्यूजन करंट बढ़ने लगा तो डिप्लीशन रीजन जो है वो स्पेस चार्ज रीजन जो है वो बहुत बड़ा होने लग पड़ा। तो जैसे ही स्पेस चार्ज रीजन बढ़ने लगा उसकी वजह से क्या हुआ, इलेक्ट्रिक फील्ड पैदा होना शुरू हो गया और इलेक्ट्रिक फील्ड के पैदा होने से ड्रिफ्ट करंट आना शुरू हो गया। अब आपको दोनों ही बातें समझ आ गई कि डिफ्यूजन करंट शुरू में ज़्यादा होगा, ड्रिफ्ट करंट जो है वो धीरे-धीरे बाद में बढ़ेगा। पर अब सवाल ये है कि ये ड्रिफ्टिंग और डिफ्यूजन जो है कब तक होता रहेगा? तो डिफ-, जो डिफ्यूजन करंट है और जो ड्रिफ्ट करंट है वो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है। ये आप बात समझ गए होंगे क्योंकि आपने देखा है ना कि जो डिफ्यूजन करंट है, मैं एक डायग्राम आपके साथ फिर बनाता हूँ, हालाँकि एनसीईआरटी ने नहीं बनाया पर एनसीईआरटी की जो एक्सप्लेनेशन होती है वो बहुत हाई क्लास है। ये देखिए जो इनिशियली हमारे पास, ये देखिए शुरू में जो हमारे पास होता है PN Junction हम लेते हैं ना, ये देखिए पी और एन जो जंक्शन है, ये हमारे पास PN Junction. शुरू में जब हम इसको जोड़ते हैं तो क्या होगा, इसमें एन टाइप है तो इसमें ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इलेक्ट्रॉन इधर को मूव करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन का मोशन होता है, ठीक है। और पी साइड से जो होल होते हैं वो इधर को मूव करते हैं। तो जो ड्रिफ्ट करंट हुआ, ड्रिफ्टिंग क्या, जब जो ड्रिफ्ट करंट हुआ, सॉरी जो डिफ्यूजन करंट हुआ वो हुआ एन से इलेक्ट्रॉन इधर की ओर आए और आ, जो, जो पी, पी टाइप सेमीकंडक्टर से होल जो है वो एन की ओर आए। पर आप ड्रिफ्ट करंट में देखो जो ड्रिफ्टिंग होती है उसमें पॉजिटिव जो है वो पी की ओर जाता है और नेगेटिव है जो एन की ओर जाता है। तो इसलिए जो ड्रिफ्ट करंट है, इलेक्ट्रॉन का डिफ्यूजन होगा पी से एन की ओर, यहाँ बहुत सुंदर बताया हुआ है, मुझे बनाने की जरूरत नहीं थी। और इलेक्ट्रॉन का जो डिफ्यूजन है वो देखो उल्टी ओर है। यहाँ होल का डिफ्यूजन जो है वो आप देख रहे हैं पी से, आ, पी से, आ, ये देखिए आप यहाँ होल जो है वो ड्रिफ्ट कर रहे हैं एन से पी की ओर, और यहाँ जो होल का जो डिफ्यूजन है वो है पी से एन की ओर। तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। और ये प्रोसेस रुकेगा कब? ये तब रुकेगा जब डिफ्यूज़न करंट और ड्रिफ्ट करंट जो है वो बराबर हो जाएँगे। तो एक स्टेज ऐसी आएगी जब डिफ्यूज़न करंट और ड्रिफ्ट करंट बराबर हो जाएँगे, इस स्टेट को हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम स्टेट। और इस इक्विलिब्रियम स्टेट के बाद कोई करंट नहीं होगा। यदि आपके पास एक PN Junction का सैंपल पड़ा होगा तो उसके बीच में कोई करंट नहीं बह रहा होगा। ओके, अब the loss of the electron in the N region, आपने देखा कि जैसे ही हमने जंक्शन बनाया था तो एन रीजन ने अपने इलेक्ट्रॉन को खो दिया था और पी रीजन ने उन इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर दिया था because of the concentration gradient की वजह से। तो इससे क्या हुआ, it it create a potential across the junction of the two regions. इससे दोनों जंक्शंस में एक पोटेंशियल क्रिएट हो गया था और ये पोटेंशियल इस तरीके से क्रिएट होता है ताकि फर्दर इलेक्ट्रॉन और होल का मूवमेंट ना हो सके और इक्विलिब्रियम की जो कंडीशन है वो बनी रहे। That is very important. The polarity of this potential is such as to oppose the further flow of, uh, the carriers, uh, and the condition of, uh, uh, equilibrium can sustain, वो एग्जिस्ट, एग्जिस्ट कर सके और सस्टेन किया जा सके उसको। सो फिगर नंबर 14.11 की ओर यदि हम चलें, आप इस फिगर को देख सकते हैं। This is figure number 14.11। ये ये बताती है, uh, shows the PN junction at equilibrium condition में। ये इक्विलिब्रियम कंडीशन में PN Junction कुछ इस तरीके का दिखेगा। Okay, and, uh, the N material that has lost the electron, N material ने इलेक्ट्रॉन खोए होते हैं क्योंकि इसमें पेंटावैलेंट इंप्योरिटी होती है, और पी मटेरियल में जिसमें ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी होती है इसने इलेक्ट्रॉन को गेन किया होता है। So the N material is, uh, is, is positive. N material देखिए जिसने, uh, इलेक्ट्रॉन को खोया होता है उसका कोर जो है वो पॉजिटिव रह जाता है। सो जो, जो एन टाइप सेमीकंडक्टर है it has lost the electron, so this part is, uh, positive, and, uh, the P type side जो है it has gained the electron, so this is negative, right. So it is easy to understand the positive relative to the P material, right. So this potential tends to prevent the movement of electron. अब ये जो पोटेंशियल है वो इलेक्ट्रॉन को एन रीजन से फर्दर नहीं जाने देगा, uh, इनटू द पी रीजन्स, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, एक बैरियर कह देते हैं, बाधा बन जाएगी ये। अब फर्दर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए इस पोटेंशियल को हम बैरियर पोटेंशियल बोलते हैं। तो जब तक इसकी बायसिंग नहीं होती, बायसिंग का कॉन्सेप्ट हम आपके साथ डिस्कस करेंगे अगले टेक्स्ट में। So till this is not biased, till it is not biased, तो the barrier potential is equal to B zero that exists as a, as, as a barrier between the P and N. So this is all about the PN junction. I am closing this video with the hope that you have understood each and every concept related to the PN junction. Thank you.